हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल सुबह स्टडी पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं उसका अगला पार्ट। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, सम्राट अशोक द्वारा निर्मित बराबर की गुफाएं में कौन एक नहीं है? जो सम्राट अशोक बराबर की गुफाएं के निर्माण करवाए थे उसमें कौन सा एक नहीं है? तो जो नागार्जुनी है ये नहीं है। बाकी जब सुदामा गुफा और कर्ण चौपर और विश्व झोपड़ी जो है ये बराबर की गुफाओं में आता है। अशोक जो थे मौर्य वंश के शासक थे। मौर्य वंश के संस्थापक कहेगा तो चंद्रगुप्त मौर्य थे। उनके उत्तराधिकारी हुए बिंदुसार, और बिंदुसार के उत्तराधिकारी कहेगा तो अशोक हुए, और अशोक के उत्तराधिकारी कहेगा तो कुणाल हो जाएंगे। बराबर की जो गुफाएं हैं ये गया बिहार में स्थित हैं। अशोक के शिलालेख के खोज किए थे टी पैंथर ने 1750 में, और कहेगा पहली बार किसने पढ़ा था तो जेम्स प्रिंसेप पढ़े थे 1837 में। दो नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित किस जैन तीर्थकर के अनुयायी निर्ग्रंथ कहलाते थे? तो जो पार्श्वनाथ थे इनके जो तीर्थकर थे उनको निर्ग्रंथ कहते थे, और पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे और इनका प्रतीक चिन्ह कहेगा तो सर्प हो जाएगा। वही जैन धर्म के कहेगा संस्थापक कौन थे तो ऋषभ देव हो जाएंगे। जैन धर्म के संस्थापक ऋषभ देव हो जाएंगे। और कहेगा कि किन जैन किन जैन गुरुओं का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है तो ऋषभ देव और अरिष्टनेमी का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋषभ देव के प्रतीक चिन्ह कहेगा तो साण हो जाएगा। अरिष्टनेमी जो थे ये बाईसवें तीर्थकर थे और इनका अन्य नाम नेमीनाथ था। इनका प्रतीक चिन्ह कहेगा तो शंख हो जाएगा। दूसरा कहेगा तो अजितनाथ थे और इनका प्रतीक चिन्ह था हाथी। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी तटीय झील हो जाएगा चिल्का झील, जो कि उड़ीसा में है और ये खारा पानी की झील है। पेरियार झील हो जाएगा केरल राज्य में और इस पे इडुक्की परियोजना स्थित है। पुलिकट झील कहेगा तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बीच में है। बुलर झील ये भारत की सबसे मीठी झील है और ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देशों की कुल संख्या कितनी है? भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित कुल देश की संख्या हो जाएगा सात। कि सार्क के गठन कब हुआ था? सार्क के गठन हुआ था उन्नीस सौ पचासी में और इसमें केवल पाकिस्तान जोड़ देने के बाद सार्क में आठ देश सदस्य हैं, जिसमें हो जाएगा भारत, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव एवं पाकिस्तान। ये सार्क के आठ सदस्य देश हैं। सार्क की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पचासी में और इसका मुख्यालय कहेगा तो काठमांडू हो जाएगा। आगे देखेंगे पाँच नंबर है, धौलाधर एवं मंसूरी हिमालय के किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? ये लघु हिमालय के अंतर्गत आते हैं। और हिमालय के पाक प्रदेश कहेगा तो शिवालु, शिवालिक को हिमालय का पाक प्रदेश कहते हैं। धौलाधर और पीर पंजाल के बीच कुल्लू घाटी स्थित है, जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में है और इसे देवघाटी भी कहते हैं। छः नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किस द्वीप को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है? अग्निद्वीप कहते हैं आइसलैंड द्वीप को। और ग्रीनलैंड ये विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है और इस पे अधिकार कहेगा तो डेनमार्क देश का है। एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कहेगा तो बोर्नियो द्वीप हो जाएगा। हवाई द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। आगे देखेंगे, सात नंबर है, मुंबई हाई में ओएनजी के द्वारा तेल उत्पादन की शुरुआत पहली बार कब की गई थी? पहली बार किया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। भारत में स्पीड पोस्ट सेवा की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छियासी में और स्पीड पोस्ट पुस्तक के लेखक को आपसे कह देगा तो हो जाएंगी शोभा डे, पुस्तक कहेगा तो शोभा डे हो जाएंगी। और भारत में स्टेडी सेवा की शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ साठ में कलकत्ता से का, सॉरी कानपुर से लखनऊ के बीच। और नाबार्ड की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बयासी में और समिति कहेगा तो श्रीरामन समिति के तहत। आठ नंबर हो जाएगा, किस मिट्टी में कैपिलरी की क्रिया सबसे अधिक प्रभावशाली होती है? तो ये हो जाएगी बलुई मिट्टी। बलुई मिट्टी, बलुई मिट्टी जो है इसमें जल धारण की क्षमता जो होता है सबसे कम होता है और बलुई मिट्टी का क्षरण सबसे अधिक होता है। नौ नंबर हो जाएगा, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ बासठ में। भारत में पिन कोड की शुरुआत करेगा तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। और इसरो के गठन हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में, जिसका मुख्यालय है बेंगलोर में। दस नंबर हो जाएगा, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो ये हो जाएगा द हिंदू। भारतीय पत्रकारिता के अग्रदूत कहेगा तो राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। आगे देख लेंगे, वन महोत्सव की शुरुआत किसने की थी? वन महोत्सव की शुरुआत किए थे के मुंशी और उन्नीस सौ अस्सी में किए थे। वही भारत के वाटरमैन कहेगा किसे कहते हैं? तो राजेंद्र सिंह को वाटरमैन कहा जाता है। और वही चिपको आंदोलन से संबंधित कौन है? तो चिपको आंदोलन से संबंधित है सुंदरलाल बहुगुणा। और चिपको आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिहत्तर में और ये हुआ था उत्तराखंड में। चिपको आंदोलन से संबंधित है सुंदरलाल बहुगुणा और ये उत्तराखंड राज्य में हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में। नर्मदा बचाओ कहेगा आंदोलन से कौन संबंधित है? तो मेधा पाटेकर हो जाएंगे। नर्मदा नदी अमरकंटक के पहाड़ी से निकलती है और मध्य प्रदेश में अधिक बहती है और नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा भी कहते हैं। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा बारह नंबर है, विश्व की सर्वाधिक समस्यात्मक जलीय घास फूस है तो ये हो जाएगा आइकॉर्निया। एजोला क्या है तो एजोला एक जैव उर्वरक घास है। और बोल्फिया क्या है तो जलीय ये पौधा है। बोल्फिया क्या है तो जलीय पौधा है। तेरह नंबर हो जाएगा, इनमें से कौन सा निवेश बाजार से संबंधित नहीं है? तो पूंजी देनदारी जो प्रबंधन है ये बाजार से संबंधित नहीं है। बाकी जो हो जाएगा कैरी फॉरवर्ड, बाय बैक और डिपॉजिटरी कहेगा, ये सभी निवेश बाजार से संबंधित है। चौदह नंबर हो जाएगा, जीएसटी परिषद के अध्यक्ष निम्न में से कौन होते हैं? जीएसटी परिषद के अध्यक्ष होते हैं वित्त मंत्री। भारत में जीएसटी लागू हुआ था एक जुलाई 2017 में। पहला राज्य कहेगा तो असम हो जाएगा और पहला देश कहेगा जीएसटी लागू करने वाला फ्रांस हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन। भारत में जीएसटी एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत लागू किया गया था और भारत जीएसटी लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश है। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कहेगा तो शक्तिकांत दास हैं। आरबीआई के जब स्थापना हुआ था एक अप्रैल 1935 में एक्ट 1934 के तहत, उस समय इस कहेगा कि कितने पूंजी के साथ आरबीआई के गठन किया गया था तो पाँच करोड़ पूंजी के साथ किया गया था। निम्न में से कौन प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? तो इसमें जो बिक्री है, बिक्री कर हो जाएगा, ये प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है क्योंकि बिक्री कर एक अप्रत्यक्ष कर है। निगम कर और उपहार कर ये प्रत्यक्ष कर है। प्रत्यक्ष कर से कहेगा कौन सी समिति संबंधित है? वांचू समिति का संबंध हो जाएगा प्रत्यक्ष कर से और रेखा समिति का संबंध हो जाएगा अप्रत्यक्ष कर से। अप्रत्यक्ष कर में आते हैं बिक्री कर, सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क और तट शुल्क, ये जो सब है ये अप्रत्यक्ष शुल्क में आते हैं। सोलह नंबर हो जाएगा, निम्न अर्थशास्त्रियों में किसने कहा था अर्थशास्त्र आदर्श विज्ञान है? तो ये कहे थे मार्शल। अर्थशास्त्र जो है आदर्श विज्ञान है, किसने कहा था? तो मार्शल। और अर्थशास्त्र चुनाव का विज्ञान है या अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान है, ये किसने कहा था? तो रॉबिन्स कहे थे। इंटरेस्ट एंड मनी पुस्तक के लेखक कहेगा तो कीन्स हो जाएंगे। और वही वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक हो जाएंगे एडम स्मिथ और अर्थशास्त्र के पिता एडम स्मिथ को कहा जाता है। सत्रह नंबर है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद 148। वही कहेगा कि विधानसभा का सत्र नहीं चलने पर अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के तहत दिया गया है? अनुच्छेद 123 के तहत। और अनुच्छेद छिहत्तर में महान्यायवादी की नियुक्ति है। आगे देखेंगे, किस संविधान संशोधन द्वारा भूतपूर्व पुर्तगाली अंतः क्षेत्र को भारत में शामिल कर केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया? तो यह हो जाएगा बारहवां संविधान संशोधन। इसके तहत गोवा और दमन दीव को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया और दसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा दादर एवं नागर हवेली को केंद्र शासित राज्य का गठन किया गया। आगे देखेंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के निम्न में से किस समिति के अध्यक्ष नहीं थे? तो अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं थे। अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष कहेगा तो सरदार पटेल थे और प्रांतीय सभा के भी सरदार पटेल थे। प्रक्रिया नियम समिति और वित्त एवं कर्मचारी समिति एवं संचालन समिति कहेगा अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद। वही में कार्य संचालन कहेगा तो के एम मुंशी थे। बीस नंबर हो जाएगा, ब्रिटिश भारत में कानून निर्माण प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधित्व को शामिल करने की शुरुआत किस अधिनियम द्वारा किया गया? तो ये अधिनियम था भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। इसके तहत पहली बार अध्यादेश जारी करने का आदेश दिया गया था। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे का संबंध है अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली से। भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ का संबंध कहेगा तो मार्ले मिंटो सुधार से हो जाएगा। आगे देखेंगे, इक्कीस नंबर है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यों में पंचायतों का चुनाव कराया जाता है? तो पंचायतों का चुनाव का उल्लेख अनुच्छेद 243 के के में है और अनुच्छेद 243 के सी में कहेगा तो पंचायत राज्य का संरचना है। अनुच्छेद 243 के डी में पंचायत राज्य में एस सी एस टी का आरक्षण है। आगे देखेंगे, भारत में संविधान सभा के गठन का विचार सर्वप्रथम किसने रखा? तो सर्वप्रथम एम एन राय रखे थे। दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है और इन्होंने पहली बार धन निष्कासन का सिद्धांत दिए थे अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के उपनाम से जाना जाता है। तेईस नंबर हो जाएगा, अवशिष्ट शक्तियां का केंद्र में निहित होने का सिद्धांत भारतीय संविधान में किस देश से लिया गया है? ये लिया गया है कनाडा से। और संघीय व्यवस्था भी कनाडा से लिया गया है। नागरिकता कहेगा तो ब्रिटेन से लिया गया है। मौलिक अधिकार लिया गया है अमेरिका से। गणतंत्र शब्द लिया गया है फ्रांस से। आगे देखेंगे चौबीस नंबर हो जाएगा, चंद्रगुप्त के शत्रुओं के विरुद्ध चाणक्य ने जो चालें चली उनकी विस्तृत कथा निम्न में से किसमें मिलती है? तो ये मिलता है मुद्रा राक्षस में। और अर्थशास्त्र के लेखक कहेगा तो चाणक्य हो जाएंगे। मुद्रा राक्षस के लेखक हो जाएंगे विशाख दत्त। और वही इंडिका पुस्तक के लेखक हैं मेगास्थनीज। और वही कहेगा कि गौतम बुद्ध पहली बार उपदेश कहाँ दिए थे? तो गौतम बुद्ध जो थे पहली बार उपदेश दिए थे सारनाथ में और सर्वाधिक उपदेश दिए थे सरस्वती में।
पच्चीस नंबर हो जाएगा, हड़प्पा लिपि में बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? ये धौलावीरा से प्राप्त हुआ है। और धौलावीरा कहाँ स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। और धौलावीरा से जल प्रबंधन का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। बनवाली से कहेगा तो मिट्टी के हल का साक्ष्य प्राप्त हुआ है और ये हरियाणा में स्थित है। राखीगढ़ी हड़प्पा सभ्यता का भारत में स्थित सबसे बड़ा क्षेत्र था और ये हरियाणा में स्थित है। लोथल भोगवा नदी पे गुजरात में स्थित है और लोथल हड़प्पा काल का बंदरगाह था। आगे देखेंगे, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? तो ये मुगल शासक जहांगीर का लेख मिलता है। जहांगीर जो थे ये वही औरंगजेब कहेगा तो इन्होंने अपनी दो बार राज्याभिषेक करवाए थे। मुगल काल के स्वर्ण युग कहेगा तो अकबर के कार्यकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा जाता है। और मुगल काल के स्थापत्य युग कहेगा तो शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। और शाहजहां के कहेगा नाम बचपन का नाम या उपनाम क्या था तो खुर्रम हो जाएगा। कहेंगे सत्ताईस नंबर हो जाएगा, खजुराहो मंदिर का संबंध निम्नलिखित में से किस धर्म से है? खजुराहो मंदिर का संबंध हो जाएगा हिंदू और जैन दोनों से, हिंदू और जैन धर्म से। इसमें हो जाएगा बी और सी। खजुराहो के मंदिर चंदेल शासक बनवाए थे और ये मध्य प्रदेश में स्थित है। अजंता के जो मंदिर है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है और ये महाराष्ट्र में स्थित है, जिसका निर्माण करवाए थे गुप्त शासक। अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, द्वितीय संगम का आयोजन निम्नलिखित में से कहाँ किया गया? दूसरा जो तमिल संगम हुआ था कपाटपुरम में हुआ था और पहला हुआ था मदुरई में। वही कहेगा कि कांचीपुरम किसका राजधानी था? कांचीपुरम जो था पल्लव वंश के राजधानी था। वही तंजौर या तंजावुर कहेगा तो चोल वंश के राजधानी था, जिसका संस्थापक थे विजयालय। और पल्लव वंश के संस्थापक कहेगा तो सिंह विष्णु हो जाएंगे। कांची के कैलाश मंदिर कहेगा तो नरसिंह वर्मन द्वितीय बनवाए थे और महाबलीपुरम के रथ मंदिर कहेगा तो नरसिंह वर्मन प्रथम बनवाए थे। आगे देख लेंगे, गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सुल्तान कौन था? तो ये हो जाएंगे सिकंदर लोदी। इन्होंने आगरा शहर की स्थापना की है पंद्रह सौ चार ईस्वी में। लोदी वंश का अंतिम शासक कहेगा तो हो जाएंगे इब्राहिम लोदी। और लोदी वंश के संस्थापक थे बहलोल लोदी। और सल्तनत काल में सर्वाधिक शासन करने वाले शासक कहेगा तो बहलोल लोदी हो जाएंगे और वंश कहेगा तो तुगलक वंश था। आगे देखेंगे, निम्न में से किसने अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत की कानूनी मुद्रा घोषित किया था? तो ये किए थे लॉर्ड कर्जन ने। लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में बंगाल का विभाजन हुआ 16 अक्टूबर 1905 में। लॉर्ड रिपन ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त किए थे अठारह सौ बयासी में और इनके कार्यकाल में श्वेत विद्रोह हुआ और इनके कार्यकाल में इल्बर्ट बिल लाया गया था। और वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लागू किए थे बंगाल में लॉर्ड लिटन 1878 में। कांग्रेस का गठन लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में हुआ अठारह सौ पचासी में और मुंबई में हुआ था। व्यापार संबंधी बौद्धिक संपत्ति अधिकारों के निम्न विषय है। बोल रहा है कि व्यापार संबंधी बौद्धिक संपत्ति अधिकारों के निम्न विषय है, तो ये हो जाएगा व्यापार मार्क, औद्योगिक परिरूप और भौगोलिक संकेत। इसमें हो जाएगा एक दो तीन। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा बत्तीस नंबर क्वेश्चन है। बत्तीस नंबर में आंदोलन है और उससे प्रभावित क्षेत्र देखते हैं। फकीर विद्रोह कहेगा कहाँ हुआ था? फकीर विद्रोह हुआ था बंगाल में हुआ था और इसका नेता थे मजनू शाह है। कूका आंदोलन कहेगा तो ये हुआ था पंजाब में, इसका नेता कहेगा तो रामसिंह कूका थे। मोपला विद्रोह हुआ था केरल में जो कि 1921 में हुआ और इसका नेता कहेगा तो अली मूल परियार हो जाएंगे। खासी विद्रोह हुआ था असम और इसके नेता कहेगा तो तीरथ सिंह थे। एक हुआ रामोसी विद्रोह और ये पश्चिमी घाट में हुआ था, इसका नेता कहेगा तो चितर सिंह थे। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, वीमेंस इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो इसमें हो जाएंगी लेडी सदाशिव अय्यर और इसका स्थापना किए थे 1917 में। एनी बेसेंट का पत्रिका का नाम हो जाएगा कॉमनवेल्थ या न्यू इंडिया। ज्योतिबा फूले ने 1873 में सत्य शोधक समाज की स्थापना किए थे। रामाबाई ने अठारह सौ नवासी में शारदा सदन के स्थापना किए थे। चौंतीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एल्युमिनियम का अयस्क है? तो इसमें जो कोरोंडम है ये एल्युमिनियम का अयस्क है। नाइटर हो जाएगा पोटेशियम का, इसे राइट हो जाएगा तो मैग्नीशियम का, और सीलेस्टाइन हो जाएगा स्ट्रांशियम का। आगे देखेंगे, पुराने तैल चित्रों के रंगों पर पुराने तैल चित्रों के रंगों का फिर से उभारने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोजन पर ऑक्साइड का। जिंक सल्फेट का प्रयोग खेत को अधिक उर्वरता बनाने के लिए किया जाता है। सल्फ्यूरिक अम्ल को रसायन का राजा कहा जाता है। छत्तीस नंबर है, आवर्त सारणी में किस ब्लॉक के सभी तत्व धातु हैं? तो जो एस ब्लॉक और एफ ब्लॉक है इसमें सभी जो तत्व है धातु है। और आवर्त कहेगा कि मॉडर्न आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था? तो मोसले किए थे उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में।
सैंतीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किस रूप में विदेशी मुद्रा का प्रवाह भारतीय संदर्भ में अधिक उड़नशील कहा जा सकता है? तो ये हो जाएगा बी और सी दोनों में, यानी कि अनिवासी भारतीय जमाएं और विदेशी पोर्टफोलियो निवेश, इसे दोनों को विदेशी मुद्रा का प्रवाह भारतीय संदर्भ में अधिक उड़नशील कहा जा सकता है। विदेशी मुद्रा का जो रख रखाव देखता है तो वो आरबीआई देखता है। आगे देखते हैं, एक लेंस में प्लस टू पॉइंट जीरो डायोप्टर की शक्ति है, लेंस की किस में अप्राकृतिक और इसकी फोकस लंबाई होगी? तो जो प्लस दिया गया है तो इसका मतलब लेंस जो है उत्तल होगा और फोकस लेंस का सूत्र होता है बराबर वन बाई डी, तो दो दिया गया है तो दो से भाग कीजिएगा तो पॉइंट पाँच मीटर हो जाएगा। उनचालीस नंबर हो जाएगा, दबाव बढ़ाने से बर्फ के गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जो दबाव बढ़ता है तो बर्फ के गलनांक है वो घट जाता है। आगे देखेंगे, पायरोमीटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके मापन में किया जाता है? पायरोमीटर का प्रयोग करते हैं ऊंचे तापमान मापने में। बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है वायु दाब मापने में। भूकंप की तीव्रता मापने में रिएक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है। आगे देख लेंगे, उत्पादक कीमत सूचकांक मापता है। उत्पादक कीमत जो सूचकांक है उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की कीमत की औसत परिवर्तन को मापता है। आगे देखेंगे, बयालीस नंबर हो जाएगा, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए पाया जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किए थे अल्टमैन अठारह सौ छियासी ईस्वी में और इसका नामकरण किए थे बेंडा ने। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है। लाइसोसोम की खोज किए थे डी दुबे उन्नीस सौ अंठावन में और इसे आत्महत्या की थैली कहते हैं। गोल्जी उपकरण का प्रयोग यातायात के रूप में करते हैं। लाल रक्त कोशिकाओं की औसत आयु कितनी होती है? तो 120 दिन होता है और इसका निर्माण कहेगा तो अस्थि मज्जा में होता है। वही श्वेत रक्त कण का कहेगा औसत आयु होता है तो दो से चार दिन। चौवालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में कौन एकलिंगी है? तो इसमें जो एस्केरिस है ये एकलिंगी है। केंचुआ और जोंक जो है ये एनालिडा ग्रुप के अंतर्गत आते हैं। आगे देखेंगे, आगे मिलान करना है, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। लाइपेज एंजाइम का कार्य क्या है? तो ये वसा का वसा विघटन एंजाइम है। वही एमाइलेज कहेगा तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन में कार्य करता है। इरेप्सिन कहेगा तो पॉलीपेप्टाइड को एमिनो अम्ल में बदलता है और ट्रिप्सिन कहेगा तो प्रोटीन के पाचन में उपयोग होता है। आगे देखेंगे, छियालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य शरीर में हीमोग्लोबिन का है? तो हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन का परिवहन करता है। हीमोग्लोबिन का कार्य हो जाएगा शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करना। और जीवाणुओं को कहेगा नष्ट कौन करता है? तो जो एंटीबायोटिक होता है जीवाणुओं को नष्ट करता है। हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है और कार्बन जो मोनोऑक्साइड है ये हीमोग्लोबिन को ब्लॉक कर देता है। आगे देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ एवं कृषि संगठन यानी कि एफ ए ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय हो जाएगा रोम में। इसका गठन हुआ था 1945 में। वही डब्ल्यू टी ओ या डब्ल्यू एच ओ का कहेगा कि मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा हो जाएगा। डब्ल्यू टी ओ का गठन हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में और डब्ल्यू एच ओ का गठन हुआ था उन्नीस सौ अड़तालीस में। यूनेस्को के मुख्यालय हो जाएगा पेरिस और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस में। नाम के गठन हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में और इसका मुख्यालय लंदन हो जाएगा। गोलकुंडा का किला किस राज्य में स्थित है? ये तेलंगाना में स्थित है और इसे बनवाए थे कुली कुतुब शाह ने। और वही कहेगा कि मिट्टी बचाओ आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुआ? तो महाराष्ट्र से हुआ था। आगे देखेंगे, उनचास नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, विशुद्धिमग्ग ग्रंथ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ये हीनयान से संबंधित है। हीनयान और महायान यह बौद्ध धर्म की शाखाएं हैं जो कि चतुर्थ बौद्ध संगीति में इसका विभाजन हो गया था। वही श्वेतांबर और दिगंबर कहेगा तो ये जैन धर्म की शाखाएं हैं और इसका विभाजन हो गया था जैन धर्म के प्रथम संगीति में। पचास नंबर हो जाएगा, जय संहिता के नाम से विख्यात हुआ। जैन संहिता क्या है? तो महाभारत का ये अन्य नाम है। महाभारत का जो युद्ध था यह अठारह दिन तक चला था। सबसे कहेगा कि पुराना महाकाव्य कौन सा है? तो रामायण हो जाएगा, जिसकी रचना किए थे वाल्मीकि ने। और विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कहेगा तो महाभारत हो जाएगा। वही रामचरितमानस के कहेगा रचना किसने किए थे? तो तुलसीदास किए थे अवधी भाषा में। और उत्तर रामचरितमानस के लेखक कहेगा तो भवभूति हो जाएंगे। पुराण किस कहेगा संख्या कितनी है? तो अठारह। आगे देखेंगे, आगे कुछ वन लाइनर क्वेश्चन है, देख लेते हैं। किसने अपनी राजधानी को ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित किया था? तो ये हो जाएंगे मुर्शिद कुली खां। किसने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया था? तो ये हो जाएंगे मीर कासिम। किसने बंगाल में इजारेदारी प्रथा की शुरुआत की? मुर्शिद कुली खां। किसके शासनकाल में बंगाल को भारत का स्वर्ण स्वर्ग कहा जाता था? तो अलीवर्दी खां के शासनकाल को। आगे देखेंगे, प्रसिद्ध गिरिया का युद्ध कब हुआ था? 1740 ईस्वी में। ब्लैक होल ऑफ ट्रेजेडी की घटना कब हुई थी? 20 जून 1756 में। प्लासी का युद्ध हुआ था, प्लासी का युद्ध हुआ था 23 जून सत्रह सौ सत्तावन में और रॉबर्ट क्लाइव एवं सिराजुद्दौला के मध्य। बक्सर का युद्ध कहेगा कब हुआ था? तो बक्सर का युद्ध हुआ था 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में। और इस कहेगा किसके किसके बीच? तो अंग्रेज, एक तरफ से अंग्रेज थे और एक तरफ से मीर कासिम, शुजाउद्दौला एवं शाह आलम द्वितीय थे, जिसमें अंग्रेजों का नेतृत्व कहेगा तो हेक्टर मुनरो किए थे। आगे देखेंगे, सिख संप्रदाय की स्थापना का श्रेय जाता है गुरु नानक को, जिनकी जन्म हुआ था चौदह सौ उनहत्तर तलवंडी पाकिस्तान में। गुरु नानक कहेगा किस मुगल शासक के समकालीन थे? तो बाबर और हुमायूं दोनों के समकालीन थे। किसने निःशुल्क भोजनालय लंगर की शुरुआत की? तो लंगर की शुरुआत किए थे गुरु नानक और इसे कंटिन्यू रखा गुरु अंगद ने। और गुरुमुखी लिपि के कहेगा प्रारंभ किसने किया था? तो गुरु अंगद किए थे। अकबर ने किस सिख गुरु की पुत्री को कई गांव दान में दिए? तो गुरु रामदास को। आगे देखेंगे, किसने अमृतसर शहर की स्थापना की एवं वहां जलाशय का निर्माण करवाया? तो ये किए थे गुरु रामदास। किसने सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना की? तो गुरु अर्जुन देव किए थे। किसने अकाल तख्त यानी कि ईश्वर का सिंहासन का निर्माण करवाया? तो गुरु हरगोविंद करवाए थे। सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था पटना में हुआ था सोलह सौ छाछठ ईस्वी में। और कहेगा कि इन्होंने खुद को सच्चा बादशाह कहा। गुरु गोविंद सिंह अपने आप को सच्चा बादशाह कहे थे। इन्होंने सिख संप्रदाय के लोगों को अपने नाम के अंत में सिंह जोड़ने को कहा। इन्होंने सिखों के इन्होंने सिख नागरिकों को केश, कंघा, कृपाण, कच्छा, कड़ा रखने की अनुमति दी। इन्होंने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा था। वही शाहजहांनामा शाहजहांनामा के लेखक कहेगा तो फिरदौसी हो जाएंगे। आगे देख लेंगे, अमृतसर के कहेगा संधि कब हुआ था? तो अठारह सौ नौ ईस्वी में हुआ था। लाहौर के संधि और भैरवाल के संधि हुआ था अठारह सौ छियालीस में। कि प्रथम कहेगा आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था? अठारह सौ पैंतालीस छियालीस में हुआ था। और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध कहेगा तो अठारह सौ उनचास में हुआ था। पहला हुआ था लॉर्ड हार्डिंग के कार्य में और दूसरा लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में। ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा था लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कुछ सुझाव या सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हैं Subah study. Thank you.